बिस्मिल्यामानर रहीम असलामलेकूं वियोर्स आज की वीडियो में मैं आपके साथ जैनल फिलासफी की हवाले से बात करूंगी और आज की वीडियो में हम देखेंगे आइडिलिजम किसे कहते हैं इसका क्या कॉंसेट है इस कॉंसेट को कौन-कौन से ऐसे फिलासफोर है जो के मानते हैं और इस फिलासफी की एजुकेशनल इंप्लिकेशन क्या है इस फिलासफी के मताबिक एजुकेशन के क्या एम्स हैं और क्या करिकुलम है और क्या मैथड आफ टीचिंग हो सकते हैं और आइडिलिजम के मताबिक एक टीचर का क्या रोल होता है और इसके साथ स्टूडेंट का क्या रोल होगा यह एक एहम कॉंसेप्ट है और अगर आप पीपी ऐसी में एडिकेशन के लेक्टर के लिए त्यारी कर रहे हैं या आप इन फ्यूचर हैड्मि तो यह विडियो आपके लिए बहुत ज़दा हैल्फुल होगी क्योंकि इसमें एक तरफ तो आप फिलासफी के हवाले से मौलमात हासल करेंगे तो दूसरी तरफ प्रैक्टिकली भी आप अपनी क्लास में किस फिलासफी के तहत बचों को तालीम देने ही हैं इस हवाले से भ बात करें तो सबसे पहले हम यह देखते हैं कि यह लफ्ज किस लफ्ज से ड्राइब है आइडिलिस्प जो है यह ग्रीक वर्ड आइडिलिस्प मौन से ड्राइब है और आइडिलिस्प मौन जो लफ्ज है वो लफ्ज आइडिया से ड्राइब है और आइडिया का क्या मतलब है इसका मतलब है तू सी सम्थिंग फिगुरेटिवली और आइडिलिस्प की फिलोसफी जो है वो प्लूटो की फिलोसफी ओफ आइडिया से इसका जनम हुआ है और यह और व्लॉस्पी जैनि के मौडर्ड फिलोसफी नहीं है बलके यह एक पुरानी फिलोसफी है और अब अब यह देकते हैं के आइडियलिस्प का कौनसेप्ट है वह आम तौर किन चीज़ों के ओपर फोकस करता आजब कर möchte में ये मॉर्स्टिक फिलासफिया थो है सियम्तिक और मॉनि स्टिक ये वह अब मॉनि स्टिक ऐसे शाम से और लाद ये यानि कि आइडिलिजम एक ही कॉंसेप्ट के उपर फोकस करता है और वो कॉंसेप्ट है स्पिर्चलिजम और आइडिलिजम में शिफ्ट होता है from natural science to the spiritual aspect of human experiences और इसके साथ आइडिलिजम में कहा जाता है कि knowledge acquired by the experiences of mind is more important than the knowledge acquired by senses गोई आइडिलिजम में एक तरफ तो spiritual aspect के उपर बहुत ज़्यादा जोड़ दिया जाता है तो दूसरी तरफ जो हमारी mind के experiences होते हैं और जो हमारी mind की activities हैं उनको ज़्यादा focus किया जाता है और उन्हीं को एहमियत दी जाती है और कहा जाता है जो भी इल्म हम अपने mind के जरीए और mind की activity और experiences के जरीए हांसल करते हैं वो उस इल्म के निस्पत जादा बेहतर होता है जो के हम अपने senses के जरीए हांसल करते हैं अब हम यह देखते हैं कि इस philosophy को मानने वाले कौन-कौन से philosopher है यानि कि कौन-कौन से philosopher protagonist है इस philosophy के तो इन में सबसे पहले तो Pluto है जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह philosophy जो है वो Pluto की philosophy of idea से मखूँज है और इसके बाद सौक्रेट से हमारा बरकले है फीच है कम्यूनिस है और इसके साथ अगर हम modern लोगों में से कुछ लोगों को देखें तो फ्रोबल है पिसालूजी है हमारा और भी कुछ philosophers हैं लेकिन यह एहम नाम है और इन को जानना आपके लिए बहुत ज़्यदा ज़रूरी है क्योंकि अक्सर सवाल ये भी आजाता है कि idealism को कौन-कौन से philosopher जो हैं वो मानते हैं तो ये कुछ एहम नाम है और इन सब को जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है अगर आप किसी भी exam की त्यारी कर रहे हैं तो उस exam में इनके हवाले से अक्सर सवाल आ जाता है अब हम ये देखते हैं कि इस philosophy के तहट aims of education क्या हैं इस philosophy के तहट education का जो सबसे पहला एम है वो है self-realization चुकर ये monastic approach है और ये spiritualism के उपर बहुत ज़्यदा फोकस करती है और इसके सासाथ के God को source मानती है तमाम काइनात की और इसके सासाथ इनसान की creation का और ये इसलिए कहती है कि चुके God जो है वो source है जिसमें के हमारे जो काइनात है और इसके सासाथ हमारे इनसान है उन सबका जो source है वो God है और ये बहुत ज़्यदा जोर देती है हमारी self-realization के उपर और इसके सासाथ के human personality के उपर बहुत ज़्यदा फोकस करती है और human personality को ये बहुत ज़्यदा noble मानती है और कोशिश करती है कि तालीम का मकसद ये होना चाहिए कि एक इनसान की जो personality है वो develop हो और वो इस तरह से develop हो कि वो अपने आपको पहचान सके और अपने आपको जान सके तो self-realization जो है वो इसका बहुत ज़्यदा एक एहम concept है अब हम इस philosophy के तहट जो दूसरा aim है उसको discuss करेंगे और वो है development of moral values इस philosophy के तहट education का ये aim होना चाहिए कि बच्चे की moral values जो है वो develop हो और बच्चा जो है इन moral values की बुनियाद पर वो decide कर सके कि क्या right है और क्या wrong है जैसा कि आपको पता है कि जो सुक्रात है वो बहुत ज़्यादा focus करता है truth, beauty and goodness तो इस philosophy में सुक्रात के इन तीनो points के उपर भी focus किया जाता है और ये कहा जाता है कि तालीम का मकसद ये होना चाहिए कि बच्चा जो है वो right or wrong में decide कर सके और इसके साथ साथ उसकी अंदर ये तीनो qualities पैदा हो तो वीवर्स आज मैंने आपके साथ idealism के हवाले से कुछ एहम मालूमात जो है वो share की है idealism के हवाले से ये मेरी वीडियो का part 1 है अब अगली वीडियो में जो idealism के हवाले से कुछ बाकी मालूमात है वो मैं आपके साथ share करूंगी अगली वीडियो तक के लिए अलाहाफिज शुक्रिया